नमस्कार, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज का हमारा टॉपिक रहेगा introduction to anatomy and physiology. और आज हमने ये टॉपिक इसलिए रखा है क्योंकि because no this is not love, this is heart और डाइसेक्टेड हार्ट, काटा हुआ एक दिल आपको दिख रहा है। यहाँ पे आई का मीनिंग है introduction, introduction to anatomy and physiology. Of course I love anatomy and physiology. तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि हम जब देखते हैं anatomy and physiology की जब भी हम बात करेंगे तो हम बात करते हैं इंसान की, क्योंकि Human body को ही डिस्कस करता है anatomy and physiology. और जब भी आप किसी एक इंडिविजुअल की तरफ देखते हो तो उसे आप एज ए होल बॉडी देखते हो। आप देखते हो कि वो एक इंसान है, उसकी बाजू है, हाथ है, सिर है, और वो एक इंसान की तरह, एक इंडिविजुअल की तरह, एक ऑर्गेनिज्म की तरह काम कर रहा है। लेकिन क्या आपको पता है कि जो भी इंसान है या जो भी ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर काफ़ी सारे ऑर्गन्स होते हैं और ऑर्गन सिस्टम्स होते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो इंसान के अंदर लंग्स हैं, स्टोमक है, इंटेस्टाइन है, बोन्स है, इम्यून सिस्टम है, हार्मोन्स हैं, skin, bladder, kidneys, heart, nervous system है, और भी काफ़ी सारे सिस्टम्स हैं हमारी बॉडी में। जब भी हम इंट्रोस्पेक्शन करेंगे, हम अपने आप को देखेंगे तो हम पाएंगे कि हमारे शरीर के अंदर, हमारे बॉडी के अंदर काफ़ी सारे कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म चल रहे हैं, काफ़ी सारे ऑर्गन्स और ऑर्गन सिस्टम्स हैं जो आपस में कोऑर्डिनेट करके एक एज ए होल हमें चला रहे हैं। लेकिन डीपली आप देखोगे तो काफ़ी सारे ऑर्गन्स और ऑर्गन सिस्टम्स इकट्ठे होके, मिलजुल के, कोऑर्डिनेट करके काम करते हैं, तब एक मशीन बनती है, एक स्ट्रॉन्गेस्ट मशीन बनती है दुनिया की, अर्थ की एक सबसे इंटेलिजेंट मशीन बनती है, इस अर्थ की भगवान की एक सबसे इम्पॉर्टेंट क्रिएशन बनती है जिसे हम बोलते हैं ह्यूमन, इंसान। तो यहाँ पे हमने देखा कि इंसान में जो है वो काफ़ी सारे ऑर्गन सिस्टम्स होते हैं। कौन-कौन से ऑर्गन सिस्टम्स होते हैं? सबसे पहली बात, जब भी आप आ, से, ये आप सिंपली जान सकते हो कि हमारे शरीर में कौन-कौन से ऑर्गन सिस्टम हैं, ये आप एक इंसान को देख के ही आपको पता चल सकता है। क्यों, कैसे चलेगा, आइए देखते हैं। क्योंकि जब भी आप किसी इंसान को देखो तो सबसे पहले आप देख क्या देखते हो? सबसे पहले आपको दिखता है कि वो इंसान, उसकी बाजू है, उसके सिर है, उसके हाथ हैं, पैर हैं, और एक पर्टिकुलर शेप दिखती है आपको। सभी इंसानों की शेप लगभग एक जैसी होती है, लेग्स होती हैं, हैंड्स, हेड एंड टॉर्सो होती है। तो ये शेप जो है ये हमें कहाँ से मिलती है? ये एक पर्टिकुलर सिस्टम से एक शेप मिलती है। उस सिस्टम का नाम है, वो मिलती है हमें बोन्स के, बोन्स से। जो हमारी हड्डियां हैं वो हमें शेप प्रोवाइड करती हैं। अगर हमारे शरीर में बोन्स नहीं होंगी तो हमें जो पर्टिकुलर शेप है वो हमें कभी भी नहीं मिलेगी। हड्डियों में क्या क्या है यहाँ पे आप देख रहे हो, रिब केज है, ये जो बोन्स हैं इसे हम बोलते हैं वर्टिब्रल कॉलम, जिसे हम बैक बोन बोलते हैं या फिर रीढ़ की हड्डी भी बोलते हैं। आ, ये है हमारी आर्म्स की बोन्स, जिसमें हमारा जो अपर लिम्स हैं, अपर लिम्स बोलते हैं इसको टेक्निकली। ये आर्म्स की बोन्स हैं, दो आर्म्स हैं, एक लेफ्ट और राइट। यहाँ पे आपका आ, रेडियस अल्ना है, ये ह्यूमरस है, तो ये स्कैपुला है, काफ़ी सारी बोन्स होती हैं। वैसे ही ये लेग्स की बोन्स हैं, वैसे ही ये स्कल है जिसमें फेस और हेड की बोन आती है। तो ये सभी बोन्स मिलकर बनाती हैं एक सिस्टम जिसका नाम होता है स्केलेटन सिस्टम। ये स्केलेटन सिस्टम है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सिस्टम है। जैसे मैंने आपको बताया हमारे शरीर को एक पर्टिकुलर शेप देना, वो एक मूवमेंट प्रोवाइड करने के लिए एक हार्ड स्ट्रक्चर, एक टफ स्ट्रक्चर देना। हार्ड टिश्यू जो है हमारी बॉडी में बोन्स ही हैं जो हमारी बॉडी को एक पर्टिकुलर शेप, साइज या स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है। ये तो आपको एक सिस्टम का पता चल गया। जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आपने जानना है कि किसी भी इंसान में कौन-कौन से सिस्टम्स हैं, वो आप बाहर से देख के एक लॉजिक लगा के ही पता कर कर सकते हो। पहला लॉजिक आपने कौन सा लगाया कि इंसान की शेप जो है वो किस सिस्टम से बनी होगी। तो हमें पता चल गया कि हमारी जो शेप है वो किस सिस्टम से बनती है। हमारी शेप बनती है स्केलेटन सिस्टम से, हड्डियों के ढांचे से। दूसरी जो है आप देखते हो कि इंसान चल रहे हैं, मूवमेंट कर रहे हैं, एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं। ये मूवमेंट कौन सा सिस्टम प्रोवाइड करता है? ये मूवमेंट्स प्रोवाइड करता है हमारे हमारा मस्कुलर सिस्टम, हमारे जो मसल्स होते हैं। जैसे आपने देखा है बाइसेप्स मसल, काफ़ी सारे युवा लोग जो है जिम में जाते हैं बाइसेप्स बड़े करने के लिए। ये बाइसेप्स क्या है? बाइसेप्स मसल्स हैं जो हमारी बाजू को मूवमेंट, ऐसे हमारे चेस्ट में मसल्स हैं जो हमारी चेस्ट की मूवमेंट प्रोवाइड करते हैं। हमारे लेग्स में जो मसल्स हैं जो हमें हेल्प करते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, उठने के लिए, बैठने के लिए। हमारे शोल्डर मसल्स हैं वो हेल्प करते हैं कि बाजू को ऊपर उठाना है, नीचे उठाना है। हमारे नेक की जो मसल है वो हमें नेक की left right up down movement जो करते हैं वो हमारे नेक के मसल्स करते हैं। ये सभी कौन से मसल्स होते हैं? ये होते हैं skeletal muscles. Skeletal muscles means ये बोन्स के साथ जुड़े हुए मसल्स होते हैं जो बोन्स को मूवमेंट करते हैं। इसी के साथ साथ और भी मसल्स होते हैं, एक है कार्डियक मसल। आपने देखा है हमारी बॉडी में और भी मूवमेंट मूवमेंट्स हो रही हैं। एक तो ये एक्सटर्नल मूवमेंट्स होगी, और कौन सी मूवमेंट्स हो रही है? हमारा हार्ट जो है वो ज़िंदगी भर मूवमेंट करता है, हमारा हार्ट भी एक मसल। आपने देखा है कि हम खाना खाते हैं वो भी पचता है, तो मीन्स हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें भी मसल्स हैं, वो वो है स्मूथ मसल्स। डाइजेस्टिव सिस्टम में ये तीन तरह के मसल्स होते हैं। डिटेल में हम तब करेंगे जब हम मस्कुलर सिस्टम का टॉपिक करेंगे नेक्स्ट वीडियोस में। तो दो सिस्टम हो गए, एक तो आप एक को आप एक तो आपको पता चल गया कि आ, इंसान का शरीर जो है उसकी पर्टिकुलर शेप है स्केलेटन सिस्टम की वजह से, मस्कुलर सिस्टम की वजह से कर रहा है। तो मूवमेंट्स करने के लिए आ, आपने देखा है कि हमें सांस चढ़ती है, हम जोड़ दौड़ते हैं जब भी तो हमारी सांस फूलती है। क्यों फूलती है? क्योंकि हमें ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए। और ज़्यादा ऑक्सीजन क्यों चाहिए? क्योंकि हमें एनर्जी चाहिए दौड़ने के लिए। तो वो ऑक्सीजन कौन प्रोवाइड करता है? वो ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम। ये एक और तीसरा सिस्टम आ गया जो हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड कर रहा है। तो आप देख के बता सकते हो कि इंसान सांस ले रहा है, कौन से सिस्टम से ले रहा है? रेस्पिरेटरी सिस्टम से हम सांस ले रहे हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम में भी काफ़ी सारे ऑर्गन्स हैं, नोज है, ट्रैकिया है, लैरिंक्स है, ब्रोंकस है, ब्रोंक्यूल्स है, लंग्स हैं आप यहाँ पे देख रहे हो, ये विंड पाइप है, यहाँ पे आपका लाइनेक्स होगा, ये नोज़ है। तो और और साथ में आपका एल्वुलाइस होते हैं जो हेल्प करते हैं ऑक्सीजन को ब्लड में पहुंचाने के लिए, क्योंकि ऑक्सीजन हमेशा जाती है ब्लड में, उसके बाद जाती है पूरी बॉडी। तो ये रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो हमें सांस लेने में और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ने में, ऑक्सीजन इनटेक करने में और आगे डिलीवर करने में हेल्प करता है। तो तीन चार सिस्टम हो गए, स्केलेटन सिस्टम हो गया, मस्कुलर सिस्टम हो गया, रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया। इसी के साथ साथ हमें एनर्जी मिलती है खाने से। खाना मीन्स हमें चाहिए ग्लूकोज, तभी हमें एनर्जी मिलेगी। तो वो ग्लूकोज हम खाना खाते हैं, आपको पता है हर एक इंसान खाना खा रहा है, वो उसका एक पर्टिकुलर अलग से सिस्टम है खाना खाने का और उसे पचाने का। उस सिस्टम का नाम है डाइजेस्टिव सिस्टम। तो डाइजेस्टिव सिस्टम क्या कर रहा है, इसके जरिए हम खाना खा रहे हैं और उसे डाइजेस्ट कर रहे हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम में भी काफ़ी सारे पार्ट्स हैं, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो liver, stomach, spleen, sorry pancreas, large intestine, small intestine, mouth, food pipe, ये काफ़ी सारे ऑर्गन्स हैं हमारे uh, किसके, डाइजेस्टिव सिस्टम के। तो डाइजेस्टिव सिस्टम का काम क्या हो गया, खाना खाना, उसे पचाना और वेस्ट प्रोडक्ट को बॉडी से बाहर निकालना। तो ये तीन चार सिस्टम हो गए। नेक्स्ट सिस्टम है हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम। अब सर्कुलेटरी सिस्टम का क्या काम है, ये तो बाहर से आपको दिखेगा नहीं। क्यों नहीं दिखेगा? आप अगर अपनी हार्ट रेट देखोगे, आप अपनी बीट्स, अपनी हार्ट बीट, हार्ट रेट देखते हो अपने बाजू से, रेडियल आर्टरी से, वहाँ से आपको दिखता है कि कुछ बीट्स जो है वो चलती रहती हैं। तो इसे ये कौन सी, किसकी बीट्स हैं, ये है आपकी सर्कुलेटरी सिस्टम की। सर्कुलेटरी सिस्टम का क्या काम है हमारी बॉडी में? इसका काम है जो हमें ऑक्सीजन मिली रेस्पिरेटरी सिस्टम से, जो हमें ग्लूकोज मिला डाइजेस्टिव सिस्टम से, उसे जिस बॉडी पार्ट में ज़रूरत है, ग्लूकोज तो आ, बन रहा है आपका, ग्लूकोज बन रहा है डाइजेस्टिव सिस्टम में, लेकिन अगर आपके हाथों को ग्लूकोज चाहिए, आपके राइट हैंड लेफ्ट हैंड को ग्लूकोज चाहिए, आपके हेड को ग्लूकोज चाहिए, आपकी लेग्स को ग्लूकोज चाहिए, या फिर ऑक्सीजन चाहिए इनको, या फिर और न्यूट्रिएंट्स चाहिए, तो वो यहाँ पे कैसे पहुँचेंगे? यहाँ पे पहुँचाएगा सर्कुलेटरी सिस्टम, जैसा कि आप नाम ही देख रहे हो सर्कुलेशन। ये क्या करता है, ये हमारी बॉडी में सर्कुलेट करता है जो भी रिक्वायर्ड मटेरियल है in the form of blood. Blood बना के ब्लड के जरिए हमारे शरीर में जो भी रिक्वायरमेंट है, जो भी चीज़ एक जगह से दूसरी जगह पहुंचानी है, उसे पहुंचाता है सर्कुलेटरी सिस्टम, जिसको हम कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम भी बोलते हैं। और कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम क्यों बोलते हैं? क्योंकि हमारा जो सिस्टम बनना होता है, एक तो कार्डियो हार्ट से बना होता है और दूसरा है ब्लड वेसल्स, जिसे हम arteries, veins, arterioles, venules, blood capillaries बोलते हैं। ये हो गया कार्डियो वैस्कुलर सिस्टम। इसका काम है एक जगह से दूसरी जगह पे मटेरियल को पहुंचाना शरीर के अंदर। तो काफ़ी सारे काम हो गए हमारे शरीर में, हमारे शरीर को शेप मिल गई, हमारा शरीर की मूवमेंट्स हो गई, हमारी बॉडी में ऑक्सीजन पहुंच गई, हमारी बॉडी में ग्लूकोज पहुंच गया और हमारी बॉडी में जितनी भी चीज़ें आई वो एक जगह से दूसरी जगह भी जा रही हैं।
इन्हीं के साथ साथ एक सिस्टम है हमारा जिसे हम बोलते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम। ये जो एक्सक्रीटरी सिस्टम है ये यूरिन के जरिए हमारी बॉडी से वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालता है, एक्स्ट्रा वाटर को बाहर निकालता है और हमें हेल्प करता है कि हमारा ब्लड जो है वो प्यूरिफाई हो सके। इस सिस्टम का सबसे मेन पार्ट है, सबसे मेन ऑर्गन है किडनी। आपने काफ़ी सारी काफ़ी बार सुना होगा किडनी फेलियर हो गया, किडनी में पत्थरी होगी, रीनल फेलियर हो गया, रीनल ट्रांसप्लांट सुना होगा। तो ये एक्सक्रीटरी सिस्टम से रिलेटेड है जो आ, हमारी बॉडी से वेस्ट प्रोडक्ट्स को बाहर निकालता है। नेक्स्ट सिस्टम है लिम्फेटिक सिस्टम। काफ़ी कम लोगों ने इसके बारे में सुना होगा। लिम्फेटिक सिस्टम जो है ये कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम या सर्कुलेटरी सिस्टम के साथ साथ ही चलता है। आप देख रहे हो कि इसका नेटवर्क जो है पूरी शरीर में फैला हुआ है, जो आप ग्रीन लाइंस देख रहे हो हमारी बॉडी में, देखो यहाँ पे पूरी बॉडी में देख लो ग्रीन लाइंस हैं, तो इसका नेटवर्क पूरे शरीर में फैला हुआ है। ये लिम्फेटिक सिस्टम लिम्स, इसको बोलते हैं लिम्स, जो जैसे ब्लड वेसल्स हैं कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम की जो नेटवर्क है उसको बोलते हैं ब्लड वेसल्स। तो जो लिम्फेटिक सिस्टम की वेसल्स हैं, जो नाड़ियां हैं, उसे बोलते हैं हम लिम्फ। और लिम्स के अंदर लिम्फ नोड्स भी दिख रहे होंगे आपके, ये छोटे छोटे देखो दाने दिख रहे हैं ग्रीन कलर के, ये इनको लिम्फ नोड्स बोलते हैं। साथ में ये स्प्लीन हो गया, ये आपको दिख रहा है स्प्लीन। ये कुछ पार्ट्स हैं लिम्फेटिक सिस्टम के। इनका काम है जो चीज़ें ब्लड फिल्टर नहीं कर सकता बॉडी से, जो चीज़ें जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है, जो जो भी वेस्ट प्रोडक्ट जिन्हें रेस्पिरेटरी सिस्टम वॉश आउट नहीं कर सकता, उन्हें लिम्फेटिक सिस्टम अपने में लेके उसे प्यूरिफाई करता है, फिल्टर आउट करता है और उसे कंज्यूम करता है और बॉडी को बॉडी को हेल्प करता है, वेस्ट प्रोडक्ट को बॉडी से बाहर निकालने में हेल्प करता है। और एंड में जाके जो अच्छा जो भी प्योरेस्ट फ्लूइड होता है उसे वो डाल देता है कहाँ पे जाके फिर से ब्लड में। तो ये लिम्फेटिक सिस्टम का काम है, जिसमें जैसे आप देख रहे हो कि आर्टरीज और वेन्स भी हैं लिम्फेटिक सिस्टम में, लिम्फ नोड है, लिम्फ वेसल्स हैं, स्प्लीन है, तो ये सारा काम करते हैं ब्लड को फिल्टर करने में या बॉडी फ्लूइड्स को फिल्टर करने में। इसी के साथ साथ एक और हमारा सिस्टम है एंडोक्राइन सिस्टम। एंडोक्राइन सिस्टम क्या करता है? एंडोक्राइन सिस्टम सबसे पहले तो ये बना होता है ग्लैंड से, एल ए एन ग्लैंड्स, आप लिखा है तो ग्लैंड लिखा हुआ है, pituitary gland, pineal gland. Glands क्या होते हैं? ग्लैंड सीक्रेट करते हैं हार्मोन्स को, H O R M hormones. Hormones क्या होते हैं? ये होते हैं केमिकल मैसेंजर, केमिकल मैसेज लेके जाते हैं बॉडी के एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक। फॉर एग्जांपल आपकी ग्रोथ हो रही है, आपकी हाइट बढ़ रही है, आपकी बोन्स की लेंथ बढ़ रही है, तो वो जो ग्रोथ हार्मोन्स है वो ब्रेन से रिलीज होते हैं। ब्रेन्स में जो आपको ये दिख रहे हैं ग्लैंड्स दिख रहे हैं, ये ग्रोथ हार्मोन्स को रिलीज करते हैं, जहां से जो केमिकल मैसेंजर जो ग्रोथ हार्मोन है वो जाएगा बोन्स के पास, वो पहुंचेगा बोन्स के बाद, लेग्स की बोन्स के बाद, और लेग्स लेग्स की बोन्स है जो आपकी टांग की हड्डियां हैं उनकी हाइट बढ़ जाएगी।
तो जो आपका एंडोक्राइन सिस्टम है, इसका काम क्या है? हार्मोन्स को रिलीज करना। हार्मोन्स क्या होते हैं? केमिकल मैसेंजर, जो क्या करते हैं बॉडी के मेटाबॉलिज्म को, बॉडी के एनाबॉलिज्म, कैटाबॉलिज्म, बॉडी की और रिएक्शंस जो हैं और बॉडी का जो फंक्शनिंग है उसे कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है। इसमें आते हैं पीनल ग्लैंड हो गया, इसकी जो ऑर्गन्स हैं एंडोक्राइन सिस्टम के, पिट्यूटरी ग्लैंड जिसे हम master gland of the body भी बोलते हैं, थैलेमस है, के बाद थाइमस है, थायराइड ग्लैंड है, एड्रीनल ग्लैंड्स हैं। एड्रीनल हो गया, रीनल होता है किडनी, किडनी के ऊपर जो ग्लैंड्स होते हैं उन्हें एड्रीनल ग्लैंड्स बोलते हैं। पेंक्रियाज है, आपको पता है पेंक्रियाज जो एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों फंक्शन करता है। हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम में पेंक्रियाज काम करता है और हमारा एंडोक्राइन सिस्टम में भी कुछ हार्मोन्स रिलीज करता है। यूरेटर्स है, ओवरीज है और टेस्टिस है मेल में। ये सभी ग्लैंड्स हैं, एंडोक्राइन सिस्टम के ऑर्गन्स हैं जो वेरियस हार्मोन्स को रिलीज करते हैं, जो हमारी बॉडी को के फंक्शनिंग को रेगुलेट कंट्रोल करते हैं। इसी के साथ साथ एक सबसे इंपॉर्टेंट सिस्टम है हमारे शरीर का, जो, जो आप इस नेटवर्क को देख के आप कुछ लोगों को पता चल गया होगा, ये हमारा सिस्टम है कौन सा? नर्वस सिस्टम। ये नेटवर्क जो है ये न्यूरॉन्स का नेटवर्क है। न्यूरॉन्स जो है वो आपस में जुड़े होते हैं, लाखों करोड़ों न्यूरॉन्स आपस में जुड़ के एक नेटवर्क बनाते हैं और एक सिस्टम बनाते हैं जिसे हम बोलते हैं central nervous system plus peripheral nervous system. Simply बोलेंगे तो नर्वस सिस्टम, जिसके दो पार्ट्स हैं, एक सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, दूसरा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम है। सेंट्रल होता है जो बॉडी के सेंट्रल हो, जैसे ये ब्रेन सेंट्रल नर्वस सिस्टम का पार्ट है, इसी के साथ साथ इसकी जो स्पाइनल कॉर्ड जुड़ी हुई है, ये दोनों सेंट्रल नर्वस सिस्टम के पार्ट हैं। और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम है जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अलावा जो हमारी बॉडी में न्यूरॉन्स हैं, आपको पता है हमारे शरीर के हर एक अंग तक, हर एक बॉडी पार्ट तक हमारे न्यूरॉन्स की पहुंच होती है। हमें अगर आ, अपने हाथ के, आपके हाथ के पास कोई गर्म चीज़ टच होगी तो आपके ब्रेन को पता चलेगा यहाँ पे कोई गर्म चीज़ आपके हाथ के साथ टच हो रही है। तो ये सिग्नल कौन लेके जाता है? ये न्यूरॉन्स लेके जाते हैं। तो बोलते हैं पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का पार्ट और सेंट्रल नर्वस सिस्टम का पार्ट है ब्रेन एंड आपका स्पाइनल कॉर्ड। तो ये दोनों मिलके जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम बनाते हैं, ये कंट्रोलिंग सिस्टम है हमारी बॉडी का और ब्रेन कंट्रोलिंग यूनिट है। और सिस्टम हो गया, कंट्रोलिंग सिस्टम हो गया सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जो पूरे बॉडी के जो जितने भी सिस्टम्स हमने देखे अभी तक या और कोई देखेंगे, वो सभी सिस्टम्स को हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम ही कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है, उनका मास्टर यही है। इसी के साथ साथ एक हमारा सिस्टम बचता है, वो है आपका रिप्रोडक्टिव सिस्टम। जैसा कि आप देखते हो कि मैंने आपको देखा, कॉमनली आप देख के पता कर सकते हो कि हमारी बॉडी में कौन-कौन सी सिस्टम है। तो आप देखते हो कि जो इंसान है उसकी नेक्स्ट जनरेशन आती है, हर एक ऑर्गेनिज्म की नेक्स्ट जनरेशन आती है। वो नेक्स्ट जनरेशन लाने का जिम्मेवारी है रिप्रोडक्टिव सिस्टम की। रिप्रोडक्टिव सिस्टम मीन्स रिप्रोडक्शन करना, रिप्रोड्यूस करना, फिर से उस ऑर्गेनिज्म का एक न्यू जनरेशन को प्रोड्यूस करना, वो रिप्रोडक्टिव सिस्टम का काम है। और आप सभी को पता है कि ह्यूमन बीइंग्स मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होते हैं, जिनसे रिप्रोडक्शन पॉसिबल होती है। तो ये हमारे वेरियस बॉडी के वेरियस ऑर्गन सिस्टम्स हो गए, जिन्हें हम, मैंने जैसे आपको बताया कि हम जिन्हें कॉमन तरीके से एक सिंपल सा लॉजिक लगा के भी पता कर सकते हैं। तो चलिए कंक्लूड करते हैं, हम कैसे पता चलेगा। सबसे पहले हम किसी की अगर शरीर देखें तो उसकी पर्टिकुलर शेप होगी, का मतलब वो शेप जो है वो हार्ड स्ट्रक्चर से है और वो हार्ड स्ट्रक्चर है स्केलेटन सिस्टम। दूसरा, आप देखते हो कि हर एक इंडिविजुअल मूवमेंट करता है, तो वो मूवमेंट जो है वो कौन सा सिस्टम करवाता है, वो करवाता है मस्कुलर सिस्टम। मीन्स एक तो शेप प्रोवाइड कर रहा है, दूसरा मूवमेंट प्रोवाइड कर रहा है। तीसरा सिस्टम जो है वो हमें ऑक्सीजन चाहिए, हम सांस ले रहे हैं, हम सांस कैसे ले रहे हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम के जरिए। उसके बाद हम खाना खा रहे हैं, खाना पचा रहे हैं, वो किससे पचा रहे हैं, हम डाइजेस्टिव सिस्टम के जरिए हम पूरा खाना खा रहे हैं और इसे पचा रहे हैं। इसके साथ साथ ही हम जो जो भी अ, अ, हमारी बॉडी में अ, एक जगह से दूसरी जगह जो खाना खा रहे हैं, ऑक्सीजन ले रहे हैं, जो और भी चीज़ें जो है वो जो एक जगह से दूसरी जगह जा रही हैं, वो कौन पहुंचा रहा है, वो पहुंचा रहा है आपका ये सर्कुलेटरी सिस्टम। उसके साथ साथ ही एक्सक्रीटरी सिस्टम है जो वेस्ट प्रोडक्ट्स को हमारी बॉडी से बाहर निकालता है यूरिनेशन के थ्रू, ये भी आप सभी को पता है, ये भी कॉमन सेंस है। उसके साथ साथ लिम्फेटिक सिस्टम जो है, ये जो हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम है, जो जो चीज़ें सर्कुलेटरी सिस्टम फिल्टर आउट नहीं कर सकता है उसे लिम्फेटिक सिस्टम फिल्टर आउट करता है। एंडोक्राइन सिस्टम जो है वो आपके हार्मोन्स रिलीज करता है और हार्मोन रिलीज करने से ही हमारी बॉडी की को के काफ़ी सारे मैकेनिज्म को, काफ़ी सारे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के प्रोसेसेस को भी कंट्रोल करता है एंडोक्राइन सिस्टम। और आप सभी को पता है कि जो आपका नर्वस सिस्टम है वो कंट्रोलिंग एजेंट है हमारी बॉडी का, हमारे शरीर को कंट्रोल करता है। और रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है वो रिप्रोडक्शन के लिए, रिप्रोड्यूस करने के लिए इंडिविजुअल्स को के काम आता है। ये दस सिस्टम हो गए हमारे शरीर के जो हमारे बॉडी में काम करते हैं। कौन कौन से? स्केलेटन सिस्टम, हड्डियों का एक ढांचा, एक हार्ड स्ट्रक्चर प्रोवाइड करने के लिए, एक मस्कुलर सिस्टम मूवमेंट्स प्रोवाइड करने के लिए, दो रेस्पिरेटरी सिस्टम ऑक्सीजन प्रोवाइड करने के लिए, तीन चौथा नंबर है डाइजेस्टिव सिस्टम डाइजेशन के लिए, पांचवा है सर्कुलेटरी सिस्टम ब्लड सर्कुलेशन के लिए, छठा है एक्सक्रीटरी सिस्टम वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालने के लिए, सातवां है लिम्फेटिक सिस्टम जो एक्स्ट्रा वेस्ट प्रोडक्ट है उसको बाहर निकालने के लिए, आठवां है एंडोक्राइन सिस्टम जो हार्मोन्स रिलीज करता है, नौवां है आपका नर्वस सिस्टम जो हमारी पूरी बॉडी को कंट्रोल करता है, और दसवां है रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो हमारे बॉडी में रिप्रोडक्शन का काम करता है। तो ये सभी सिस्टम जो है इकट्ठे मिलके बनाते हैं। ये सभी सिस्टम जब इकट्ठे मिलते हैं, एक एक एकजुट होते हैं तो बनता है एक इंसान, Human body, जो एक काफ़ी कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म है। आपने देखा दस सिस्टम है, सभी इकट्ठे होकर काम कर रहे हैं, तो एक कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म तैयार करती है। ये सभी दस सिस्टम मिलके और बनता है एक नायाब, एक काफ़ी स्ट्रॉन्गेस्ट और काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिज्म जिसे हम बोलते हैं ह्यूमन।
intelligent organism on the earth. तो ये सभी सिस्टम आपने देखा कितने सारे अलग सिस्टम्स हैं जो इकट्ठे होके काम कर रहे हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि जो किसी भी ऑर्गन का, किसी भी ऑर्गेनिज्म का, किसी भी ऑर्गन सिस्टम का, किसी भी टिश्यू का smallest basic structural and functional unit होता है सेल, और सेल से ही टिश्यू बनता है, टिश्यू से ही ऑर्गन बनता है, ऑर्गन से ही ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम से ही बनता है ऑर्गेनिज्म, फॉर एग्जांपल ह्यूमन। तो चलिए एक एग्जांपल से इसे समझते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, ये हैं सेल्स। किसके सेल हैं? ये है सेल डाइजेस्टिव सिस्टम के इंटेस्टाइन के सेल। काफ़ी सारे इंटेस्टाइन के सेल मिलकर बनाते हैं इंटेस्टाइन का टिश्यू। ये काफ़ी सारे टिश्यूज मिलकर बनाते हैं इंटेस्टाइन, एक ऑर्गन जो है इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन है, ये ऑर्गन को बनाते हैं। ये एक ऑर्गन हो गया, इसके साथ साथ एक ऑर्गन है स्टोमक, तीसरा दूसरा तीसरा है टूथ, उसके साथ साथ लार्ज इंटेस्टाइन आएगी, फूड पाइप आएगी। ये सभी ऑर्गन्स मिलकर बनाएंगे एक सिस्टम जिसका नाम है डाइजेस्टिव सिस्टम। और डाइजेस्टिव सिस्टम के साथ साथ काफ़ी सारे और ऑर्गन सिस्टम्स आएंगे, वो मिलकर बनाएंगे एक ऑर्गेनिज्म जिसका नाम है ह्यूमन बीइंग। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि काफ़ी सारे लेवल्स हैं हमारी बॉडी में। सबसे बेसिक फंक्शनल यूनिट है सेल, सेल से बनते हैं टिश्यूज, टिश्यूज मिलकर बनाते हैं ऑर्गन, ऑर्गन्स मिलकर बनाते हैं सिस्टम्स, ऑर्गन सिस्टम्स, और ऑर्गन सिस्टम्स मिलकर बनाता है हमारा Human body. एक और एग्जांपल देखते हैं हम सर्कुलेटरी सिस्टम की, जिसमें आपको पता है कि सर्कुलेटरी सिस्टम हमने देखा कि सर्कुलेटरी सिस्टम जो है जिसमें हार्ट है, ब्लड वेसल्स हैं, काफ़ी सारे ऑर्गन्स हैं जो मिलकर सर्कुलेटरी सिस्टम बना रहे हैं। तो अगर आप सर्कुलेटरी सिस्टम का और डाउनग्रेड लेवल जाओगे तो कोई एक पर्टिकुलर ऑर्गन देखते हैं, जैसे हार्ट एक ऑर्गन है। अगर आप हार्ट को काटोगे, हार्ट को डाइसेक्ट करोगे, डाइसेक्ट करने के बाद आपको पता मिल चलेगा कि हार्ट के अंदर काफ़ी सारे टिश्यूज़ हैं। जैसे ये मायोकार्डियम है, एक हार्ट मसल है, हार्ट मसल का टिश्यू है। तो इस टिश्यू, ये टिश्यू किस चीज़ का बना है? ये बना हुआ है काफ़ी सारे सेल से। ये देख लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, काफ़ी सारे सेल्स आपको दिख रहे होंगे यहाँ। ये है मसल सेल्स, जहाँ पे आप देख सकते हो cardiac muscles. Cardiac muscle cell क्या बनाते हैं? कार्डिक मसल टिश्यू बनाते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हो कि कार्डिक मसल सेल क्या बना रहे हैं? कार्डिक मसल सेल बना रहे हैं कार्डिक मसल टिश्यू, जिसको मायोकार्डियम बोलते हैं। काफ़ी सारे कार्डिक मसल टिश्यू मिलके क्या बना रहे हैं? हार्ट। और हार्ट और इसके साथ साथ जो हमारा ब्लड वेसल्स हैं, आर्टरीज और वेन्स, ये सभी मिलके क्या बना रही हैं? ये सभी मिलके बना रही हैं सर्कुलेटरी सिस्टम। और सर्कुलेटरी सिस्टम और काफ़ी सारे जो अदर सिस्टम्स हैं वो मिलके क्या बना रहे हैं? वो बना रहे हैं Human body, इंसान, इंसान को बना रहे हैं। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि ये जो लेवल चल रहा है सेल्स का, टिश्यूज का, ऑर्गन्स का और ऑर्गन सिस्टम्स का, ये आ, हर एक ऑर्गेनिज्म में, हर एक ऑर्गन सिस्टम में सिमिलर ही होता है। सेल से टिश्यू बनते हैं, टिश्यू से ऑर्गन बनते हैं, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम। जैसे कि एक और एग्जांपल आप देख लो मस्कुलर सिस्टम की। मस्कुलर सिस्टम में आप देख रहे हो ये है आपके मसल फाइबर्स।
मसल फाइबर जो है वो मिलकर बनाते हैं मसल, ये मसल फाइबर देख लो, मसल फाइबर लिखा हुआ है। ये आगे भी डिटेल में गया है वो। अगर सेल से और डिटेल में जाओगे तो एटम्स और मॉलिक्यूल्स आ जाएंगे। मसल सेल मिलके बना रहा है मसल टिश्यू, मसल टिश्यू मिलके काफ़ी सारे मसल्स मिलके बनाते हैं स्केलेटल मसल्स, और स्केलेटल मसल्स साथ में स्मूथ मसल्स और कार्डियक मसल मिलके बनाते हैं मस्कुलर सिस्टम, और काफ़ी सारे सिस्टम्स मिलके फिर से बनाते हैं हमारा Human body. एक और एग्जांपल यहाँ पे देख लो, ये है डाइजेस्टिव सिस्टम की एग्जांपल। फिर से यहाँ पे स्टोमक है, स्टोमक का आगे आपको आप देख रहे हो कि स्टोमक का जो टिश्यू है वो दिखाया गया है, उसके साथ साथ एंड में सेल दिखाए गए हैं। स्टोमक सेल से बना टिश्यू, टिश्यू से बना ऑर्गन, और ऑर्गन से बनता है ऑर्गन सिस्टम, जहाँ पे ऑर्गन सिस्टम कौन सा है, डाइजेस्टिव सिस्टम, और काफ़ी सारे ऑर्गन सिस्टम बना के मिलकर बनाते हैं ऑर्गेनिज्म जो है ह्यूमन बीइंग। तो जो ह्यूमन बीइंग है वो किस किस तरह से बन रहा है, सेल से टिश्यू, टिश्यू से बनता है ऑर्गन, ऑर्गन से बनता है ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम से बनता है ऑर्गेनिज्म, ह्यूमन बीइंग। तो आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया कि जो इंसान है, जो ह्यूमन बीइंग है, Human body है, उसका आ, कि, किस तरह से बनी हुई है, क्या क्या है उसमें, कैसी कैसी चीज़ें हैं, कौन कौन से ऑर्गन्स हैं, कौन कौन से ऑर्गन सिस्टम्स हैं, और किस तरह से हमारी बॉडी जो जनरली फंक्शन कर रही है। डिटेल में अगर हमने जानना है कि कौन से ऑर्गन सिस्टम में क्या है, कौन सा ऑर्गन सिस्टम, जैसे फॉर एग्जांपल डाइजेस्टिव सिस्टम है तो उसमें कौन कौन से ऑर्गन्स हैं, वो कहाँ कहाँ पे लोकेटेड हैं, उनका स्ट्रक्चर कैसा है, उनका शेप कैसा है, उनका साइज कैसा है। वैसे ही हर एक ऑर्गन सिस्टम्स के वेरियस ऑर्गन सिस्टम्स के ऑर्गन्स कैसे हैं, उनका स्ट्रक्चर कैसा है, उनका शेप कैसा है, साइज कैसा है, ये जानने के लिए हमें पढ़ना पड़ेगा Anatomy. और वेरियस ऑर्गन सिस्टम जो है वो किस तरह से काम करते हैं, किस तरह से फंक्शंस करते हैं, ये जानने के लिए हमें पढ़ना पड़ेगा फिजियोलॉजी। तो Anatomy and physiology क्या हो गया, Anatomy कर रही है स्ट्रक्चर को स्टडी और फिजियोलॉजी कर रही है फंक्शन को स्टडी। तो ये दोनों Anatomy and physiology का डिटेल्स में मीनिंग, डेफिनेशन और भी काफ़ी सारी जो डिटेल्स होंगी वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियोस में कवर करेंगे। आ, आज का हमारा वीडियो था introduction to anatomy and physiology और मेन फोकस हमने किया Human body के ऊपर। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं Anatomy and physiology की मीनिंग, डेफिनेशन। तब तक के लिए good bye, take care, thank you, keep watching my channel for other videos uh, related to sports and physical education. Thank you again.